हाँ जी, एक बार जल्दी से बताना आवाज़ आ रही है कि नहीं। सॉरी, थोड़ा नेट इशू था इसलिए क्लास थोड़ी आपको मैसेज भी कर दिया था व्हाट्सएप पे, बट बहुत सारे लोगों को लग रहा था फेक आईडी है, है ना। तो एक बार जल्दी से बताओ आवाज़ वगैरह आ रही है कि नहीं। चलिए, तो स्वागत है आपका टीचर्स अड्डा के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज की क्लास का आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो आपका थोड़ा सा मैप से रिलेटेड है, थोड़ा सा आपको मैप याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथन हम डिस्कस कर रहे हैं 23 और 24 जनवरी के पेपर को, ठीक है। तो निम्नलिखित में से सही कथन का चयन करें। केरल का तट अरब सागर पर है जबकि कर्नाटक का तट बंगाल की खाड़ी पर है, ठीक है। कर्नाटक का तट अरब सागर पर है जबकि केरल का तट बंगाल की खाड़ी पर है। केरल और कर्नाटक दोनों के तट बंगाल की खाड़ी पर है, केरल और कर्नाटक दोनों के तट अरब सागर पर है। अगर आपने अपना भारत का नक्शा देखा हो, ठीक है, तो इस साइड है अरब सागर, इस साइड है आपकी बंगाल की खाड़ी, ठीक है, और नीचे आपका हिंद महासागर, है ना। आपके अरब सागर की तरफ पांच राज्य पड़ते हैं जबकि बंगाल की खाड़ी की तरफ आपके चार राज्य पड़ते हैं जो कि आपके कोस्टल एरियाज होते हैं, तटीय इलाके बोले जाते हैं, ठीक है। इन पांच राज्यों में से कौन कौन सा है? गुजरात है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है और आपका महाराष्ट्र है। चार राज्यों की तरफ कौन कौन से है आपका? आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है, वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु है। तो answer to this question will be Kerala और कर्नाटक दोनों के तट किस साइड में है? ठीक है, अरब सागर की तरफ है। D will be the right answer, है ना। चलो नेक्स्ट थिंग is, वह तारीख जिस दिन बछेंद्री पाल ने माउंट एवरेस्ट की चोटी पर कदम रखा और भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा फहराया। तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी, तेईस मई उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, पच्चीस मई उन्नीस सौ चौरासी, पच्चीस मई उन्नीस सौ नवासी। Good morning sir, good morning. चलिए answer to this question will be, ठीक है, आपका तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है, दोपहर के एक बज के सात मिनट पे, ठीक है, इन्होंने नेपाल और विश्व की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है, और नेपाल की आपकी सबसे बड़ी चोटी जिसकी हाइट एनसीईआरटी में 8900 मीटर है, नेपाल में इसकी हाइट 8900 मीटर है, वर्ल्ड लेवल पे आप 8850 मीटर बोलते हो, ठीक है। 2018 में 2 मीटर बढ़ गई थी टेक्टोनिक प्लेट की मूवमेंट के कारण, ठीक है। तो नेपाल में इसकी हाइट 8900 मीटर और विश्व की सबसे ऊंची चोटी सागर माथा पे इन्होंने झंडा गाड़ा। ये विश्व की पांचवी और भारत की पहली महिला है जो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी और कुल इन्होंने वहां पे 43 मिनट गुजारे थे। कोई पूछे कितने मिनट गुजारे इन्होंने, तो 43 मिनट गुजारे थे। तो आपको एक एक चीज याद होनी चाहिए। रीजन इज कॉज कथन वाइज अगर क्वेश्चन बन गए, कथन वाइज कि इनमें से बछेंद्री पाल से रिलेटेड कौन सा कथन सत्य है या फिर गलत है, तो कथन वाइज में ये सारे पॉइंट इंक्लूड किए जाते हैं, है ना। जैसे हाथियों के ऊपर आपने देखा होगा, हाथी ज्यादा नहीं सोते हैं, हाथी ज्यादा सोते हैं, ठीक है। तो दोपहर के एक बज के सात मिनट पे, ठीक है, विश्व की पांच पहली, ओ सॉरी, विश्व की पांचवी और भारत की पहली महिला बनी जिन्होंने आपकी माउंट एवरेस्ट पे फतेह हासिल करी। और नेपाल में इस माउंट एवरेस्ट को सागर माथा बोलते हैं, तिब्बत में इसे चोमोलुंगमा बोलते हैं। अच्छा, सबसे पहले, सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाला व्यक्ति कौन था? सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाला व्यक्ति कौन था? रोम रोम सर जी, रोम रोम। कितनी तारीख? 23 मई उन्नीस सौ चौरासी। जुंको तवई। अच्छा, सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाला व्यक्ति कौन था? राकेश शर्मा बेटा चांद पे, वो सॉरी अंतरिक्ष में गए थे, ठीक है, माउंट एवरेस्ट पे नहीं गए थे, वो अंतरिक्ष गए थे। अंतरिक्ष पे इंदिरा गांधी ने पूछा उनसे हमारा भारत कैसा लग रहा है, तो उन्होंने एक शब्द बोला, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ठीक है, नहीं विजयी विश्व तिरंगा प्यारा नहीं, वो सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसिता हमारा, ये बोला था, ठीक है, वो अंतरिक्ष बोला था, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ के नहीं बोला था। वेरी गुड। तो सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? ठीक है, याद रखना, शेरपा तेंजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी सबसे पहले व्यक्ति थे। और अगर कोई पूछे भारत के सबसे पहले, भारत के सबसे पहले, ठीक है, भारत के सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? ठीक है, भारत के सबसे पहले व्यक्ति कौन थे? भारत के सबसे पहले, ठीक है, तो भारत के सबसे पहले व्यक्ति जो थे वो थे अवतार सिंह चीमा।
ठीक है, अवतार सिंह चीमा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित खाद्य श्रृंखलाओं में हिरन के अवैध शिकार में वृद्धि के साथ, ठीक है, एक खाद्य श्रृंखला दी है आपको, हाँ, घास को हिरन खा रही है, हिरन को बाघ खा रही है, और ये बताया जा रहा है हिरन का क्या हो रहा है, शिकार हो रहा है, अवैध शिकार हो रहा है। कुछ वर्षों के बाद खाद्य श्रृंखला का क्या होगा, घास कम होने लगेगी, बाघों की आबादी में वृद्धि होगी, बाघों की आबादी घट जाएगी, बाघ अपनी भोजन की आदत बदल देंगे, क्या होगा? जय हिंद जय भारत बेटा। तो बताओ, वेरी गुड। तो बाघों की आबादी क्या हो जाएगी, घट जाएगी, ठीक है। The population of tiger will decrease. सीधी सी बात है, हिरन है, ठीक है, हिरन को खाने को कुछ नहीं मिलेगा तो बाघ, खाद आपकी क्या दी गई है, खाद कड़ी दी गई है, ठीक है, खाद जाल तो दिया नहीं गया, तो बाघ क्या करेंगे, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन करेंगे, मतलब आपस में लड़ाइयां करेंगे, तो एक दूसरे को मार के खाने लगेंगे। दूसरी चीज, धीरे धीरे इनकी भूख से भी मौत होने लगेगी, तो धीरे धीरे बाघों की जनसंख्या क्या हो जाएगी, घट जाएगी। इसलिए प्रकृति में खाद्य श्रृंखलाएं एग्जिस्ट नहीं करती। आपको बहुत सारी फूड हैबिट दी गई है कि आपको जो मन करे वो खाओ। हिरन नहीं मिल रहा खरगोश तलाश लो, खरगोश नहीं मिल रहा लोमड़ी तलाश लो, लोमड़ी नहीं मिल रही अब वो हिरन का बच्चा तलाश लो, हिरन का बच्चा नहीं मिल रहा हाथी का बच्चा तलाश लो, ठीक है, भैंसा तलाश लो, चीतल तलाश लो, जो तलाशना वो तलाश लो और चटका दो एक एक को, ठीक है। तो answer to this question will be, आपने पहले डी बताया था सर, अच्छा पहली बार क्वेश्चन कर रहे हैं और आंसर डी बताया था, गजब। नशा वशा करके आते हो क्या क्लास में सुबह सुबह? दिसंबर 2020 में दिल्ली का AQI, AQI क्या होता है, नहीं वो तो पूछा ही गया क्या होता है, AQI 331 था। AQI निम्नलिखित में से किसे दर्शाता है? वायु मात्रा सूचकांक को, एयर क्वांटम इंडेक्स को, वायु गुणवत्ता सूचकांक को, ठीक है, वायु दुविघात सूचकांक को। सर आदत नहीं बदलेंगे सर्वाइवल के लिए, आदत तब बदलेंगे ना जब मेरे पास बचा हो खाना। डायनासोर्स क्यों खत्म हुए? आइसेज आ गई, आइसेज आ गई, प्लांट्स नहीं मिले, प्लांट्स नहीं मिले, हर्बीवोर्स जो थे वो तो वैसे ही मर गए, कार्निवोर तो शिकार भी कर रहे थे उनका, ठीक है। फिर जो बच गए थे कार्निवोर वो क्या करे, एक दूसरे की शकल देखते निपटाई दिए, आखिरी में जो रह गया वो तड़प तड़प के भूख से मर गया। इसलिए नेचर ने बैलेंस बनाया हुआ है कि शाकाहारी के साथ मांसाहारी होने चाहिए।
सब पिछला फिर से। Answer to this question will be बाघों की आबादी घट जाएगी, बाघ नहीं बदलेंगे। फूड हैबिट, फूड हैबिट बदलने में टाइम लगता है। चलिए, तो ए क्यू आई 331 था, इसका मतलब क्या है? ठीक है, ये आपकी चल रही है क्या, वायु क्वालिटी इंडेक्स। देखो आपका राष्ट्रीय वायु एन ए क्यू आई पूरा नाम होता है इसका, राष्ट्रीय एन ए क्यू आई, राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक, इसे सन 2015 में लागू किया गया। इसके तहत आपके कुछ मॉनिटर्स लगाए गए थे, इन मॉनिटर्स को हम बोलते हैं सफर। ठीक है, जो बड़ी बड़ी स्क्रीन लगी होती है ना बड़े बड़े सिटीज में, जहां लिखा रहता है कार्बन मोनोऑक्साइड इतना है, डस्ट पार्टिकल इतने हैं, सल्फर डाइऑक्साइड इतने हैं। इस कहीं किताब में कॉपी में लिख लेना, वो अगर इस पे क्वेश्चन बनाए तो इस पे एडवांस भी बन सकता है। कब लागू हुआ था? 2015 में हुआ था। ठीक है, दूसरी चीज क्या बनेगा, कितने वायु प्रदूषक को मॉनिटर कर, करता है, तो याद रखना एयर पॉल्यूटेंट, एट एयर पॉल्यूटेंट को, एट वायु प्रदूषकों को मॉनिटर करता है। तीसरी चीज, किस थीम के साथ लागू हुआ था? ठीक है, तो इसकी जो थीम रही थी one colour one code one number, एक संख्या होगी, उस संख्या का एक कलर दिया जाएगा और हर कलर का एक मतलब होगा, एक कोड होगा। ठीक है, तो ये कहीं लिख लेना, क्लियर है? ठीक है, तो आठ एयर पॉल्यूशन, आठ एयर पॉल्यूटेंट को, आठ वायु प्रदूषकों को ये क्या करता है, चेक करता है। एक चीज ये भी बनाई जा सकती है कि कौन सा वायु प्रदूषक वायु गुणवत्ता सूचकांक में नहीं है, तो याद रखना कहीं पे भी लिख लेना कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है। अब ये चीज आपकी एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में नेट के एग्जाम में पूछा जाता है, जाने तुम लोगों को कैसे पूछ दिया। आंसर क्यों नहीं कर रहे? अरे किसका आंसर क्यों नहीं कर रहे? क्वेश्चन भी तो दिखना चाहिए आंसर के लिए कि खुद से ही कुछ भी बड़बड़ाने लगे, alpha square beta Q theta, तुम कहोगे सर पागल हो गए भरी क्लास में। ठीक है, तो answer to this question will be वायु गुणवत्ता सूचकांक। तो 2015 में लागू हुआ, आठ वायु प्रदूषक रखे जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इसमें नहीं मॉनिटर किया जाता, और ये वाले क्वेश्चन आपके नेट में आते हैं। इसकी एक थीम थी, एक रंग होना चाहिए, उस रंग का एक कोड होगा और एक संख्या दी जाएगी। क्लियर है? चलो, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनपायी के परिवार से संबंध करता है? भैया ये रेप्टाइल है, सरीसृप है। ये कौन है? सरीसृप है। कबूतर क्या है? एविस है, पक्षी वर्ग है। मेंढक क्या है? एम्फीबियंस है, उभयचर है।
वेल क्या है? मछली नहीं है, वेल आपका सबसे बड़ा स्तनपायी जीव है। और ये स्तनपायी जीव, ठीक है, ये सारे के सारे कैसे हैं? कशेरुक है, मतलब इनके पास क्या उपस्थित है? रीढ़ की हड्डी उपस्थित है, ठीक है, इनके पास क्या उपस्थित है? रीढ़ की हड्डी उपस्थित है। तो A will be the right answer, A इसका सही जवाब है। चलो नेक्स्ट थिंग इज, लंगर की प्रथा का तात्पर्य। आपने देखा होगा अक्सर बार आप जब गुरुद्वारे वगैरह जाते हो वहां आपको क्या दिया जाता है? लंगर दिया जाता है। तो लंगर एक प्रकार से क्या है? मध्यान्ह भोजन है, निःशुल्क सामुदायिक रसोई है, सामूहिक भेंट है या पवित्र भोजन है। तो लंगर क्या है एक तरफ, तो याद रखिएगा लंगर आपकी क्या है, ठीक है, एक तरीके का निःशुल्क रसोई है, ठीक है, जो कि आपके हर धर्म के लोगों के लिए, ठीक है, आपका बेसिकली सिख समाज चलाता है, जहां पे आप जाके मुफ्त में खाना ले सकते हो। B will be the right answer. जल स्तर के नीचे कठोर चट्टान। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ये साइंस एट्थ क्लास से लिया गया क्वेश्चन है, चैप्टर है वाटर, ठीक है। अब तुम कहते हो साइंस क्यों पढ़ा रहे हो, ईवीएस पढ़ाओ, ठीक है, तो ये साइंस एट्थ क्लास से लिया गया क्वेश्चन है। जल स्तर के नीचे कठोर चट्टानों की परतों के बीच जमा भूजल को कहा जाता है भूमिगत जल, जलभृत, ठीक है, जलभृत या फिर ऐसे जलभर भी बोलते, ठीक है, बैठा हुआ पानी या गुप्त जल। नहीं, भोग नहीं है बेटा, वो बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में चालू हुआ था और ये कंसेप्ट चालू किया गया था कि निःशुल्क भोजन दिया जाए जो भी आपका किसी भी धर्म का हो, ठीक है, तो वो प्रसादी नहीं है एक तरह से, एक तरीके से निःशुल्क भोजन। तो वेरी गुड। तो आपका जो बेसिकली चट्टानों के बीच में जो क्रीक्स होती हैं, ठीक है, जो चट्टानों के बीच में जगह है, इनके बीच में जो पानी आ जाता है, ठीक है, इस पानी को हम बोलते हैं क्या, दैट इज बी एक्यूफर्स, ठीक है, जलभर या फिर जलभरत बोलते हैं। B will be the right answer, ठीक है। तो याद रखना, ठीक है, याद रखना, ठीक है, ये साइंस से क्वेश्चन आया था आपकी एनसीईआरटी से। नेक्स्ट थिंग इज, लोकटक झील किस प्रकार के लुप्तप्राय हिरणों के लिए एकमात्र स्थान है? देखिए लोकटक झील आपका पहली चीज आपको याद रखना है, ये मणिपुर में, ठीक है। दूसरी चीज, इसके चारों तरफ एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। तीसरी चीज आपको याद रखना है, इन तैरते हुए द्वीपों को हम, तैरते हुए द्वीपों को हम क्या बोलते हैं? एक तरह से घास के मैदान बोलते हैं, ग्रासलैंड बोलते हैं, और इनको हम बोलते हैं क्या इंग्लिश में? फुमदी, हिंदी में भी क्या? फुमदी। चौथी चीज आपको याद रखनी है, लोकटक झील आपकी मॉन्ट्रॉक्स रिकॉर्ड में रखी गई है, मॉन्ट्रॉक्स रिकॉर्ड। और पांचवी चीज आपको याद रखनी है कि इस झील के आसपास जो एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम क्या है? कीबुल लामजो, कीबुल लामजो। इस कीबुल लामजो में देखने को मिलते हैं आपके नृत्य हिरन, या फिर इन्हीं नृत्य हिरनों को आप क्या बोलते हो? संगाई हिरन। D will be the right answer, D इसका सही जवाब है। ठीक है, तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आपको लोकटक झील के बारे में याद रखनी है, पहली चीज। ठीक है, लोकटक झील कहाँ है? मणिपुर में। ठीक है, यहाँ पे एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, इन तैरते हुए राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या है? कीबुल लामजो। ठीक है, और पूरे विश्व का एकमात्र तैरता हुआ है। ठीक है, इन तैरते हुए द्वीपों को हम, इन जो फ्लोटिंग आपके आइलैंड्स हैं, इनको हम बेसिकली फुमदी ग्रासलैंड्स बोलते हैं। ठीक है, ये आपकी मॉन्ट्रॉक्स रिकॉर्ड में रखी गई है। ठीक है, मॉन्ट्रॉक्स रिकॉर्ड में रखी गई है, और यहाँ आपके संगाई हिरन या फिर आप इन्हें बोल सकते हो डांसिंग डियर, नृत्य हिरन देखने को मिलते हैं। चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, तो नृत्य हिरन देखने को मिलते हैं। क्लियर है? हाँ जी बेटा, ये 23 और 24 जनवरी का पेपर है। इतना डिटेल में याद रखने के लिए क्या करें भाई, प्रैक्टिस करें क्वेश्चनों की, और क्या करें। ठीक है, देखो सिंपल सा तरीका बताता हूँ, सिंपल सा तरीका बताता हूँ। जैसे कि अगर मेरे पास में एक चीज है, अगर मेरे पास में एक क्वेश्चन है, ठीक है, let us suppose, ठीक है, आपका बाघ है, तो बाघ से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हो, खुद से सोचो। ठीक है, खुद से सोचो कि बाघ, मैं बाघ पढ़ा रहा हूं, मैं कल को स्कूल में बाघ पढ़ाने जाऊंगा या जाऊंगी, तो मेरे से बच्चा क्या क्या क्वेश्चन कर सकता है। तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है कि मैम बाघ कितने घंटे सोता है, तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है कि बाघ कितना पानी पीता है, तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है बाघ की उम्र क्या होती है, तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है बाघ के कितने दांत होते हैं, तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है बाघ दिवस कब मनाया जाता है, तुमसे बच्चा क्या क्वेश्चन कर सकता है कि मैम बाघ के लिए सबसे फेमस नेशनल पार्क कौन सा है। तो खुद से अपने क्वेश्चन बनाया करो। अगर खुद से क्वेश्चन बनाने तैयार कर लोगे तो ईवीएस आदि तुम्हारी खुद से तैयार हो जाएगी, तुम्हें जरूरत नहीं पड़ेगी किसी की। ठीक है ना, तुम्हें बहुत सारे जो अपने आप को बोलते हैं कि हम ईवीएस के प्रकांड पंडित हो, उनकी जरूरत पड़ेगी, हमारी भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
सिर्फ ये है कि इसका कैसे यूटिलाइज कर रहे हो। अब आधी से ज्यादा बार मैं जब क्लास ले रहा होता हूँ, आधे से ज्यादा बच्चा, अब मैं पढ़ा रहा हूँ स्वाद के बारे में, सपोज करो मैं स्वाद के बारे में पढ़ा रहा हूँ, मैं जीभ के बारे में पढ़ा रहा हूँ, बच्चा इसमें क्वेश्चन ये करता है सर इससे क्वेश्चन कैसे बनेगा? भैया तुम खुद बताओ, तुम कल को टीचर बन रहे हो, कैसे क्वेश्चन बनाओगे तुम? तुमको कल को बच्चों का एग्जाम लेना है, जीभ से कैसे क्वेश्चन बनाओगे? सोचो जरा। सर ये कौन से चैप्टर में से है? हर्षित सिंह, ये किसी चैप्टर में से नहीं है, एनसीईआरटी के अलावा भी आपकी कुछ चीजें पूछी जाती है। ये आपका बेसिकली बायोडाइवर्सिटी एक टॉपिक होता है जिसमें नेशनल पार्क के बारे में पढ़ाया जाता है। एनसीईआरटी से बाहर का है ये क्वेश्चन, हाँ तो आया हुआ है ना, तुमको क्या लगता है सारी एनसीईआरटी ही आती है? नहीं मेरे लाल, एक्यूआई एनसीईआरटी में है ही नहीं, एक्यूआई नेट को पढ़ाया जाता है, ठीक है। जो नेट एनवायरनमेंट की तैयारी करते हो उनको एक्यूआई वगैरह पढ़ाया जाता है, वरना पूरी ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी में एक्यूआई के बारे में नहीं है। सफर, एक्यूआई, ये सब नेट लेवल को पढ़ाया जाता है। अच्छा बताओ, तुम कल को जीप पढ़ाने जा रहे हो, क्या क्वेश्चन बनाओगे? एक क्वेश्चन बना के बताओ जीप से मेरे को। वेरी गुड, कितने स्वाद स्वाद को चख सकते हैं? उसमें भी बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर इसमें से क्वेश्चन कैसे बनता है? तो ये थोड़ी पूछेगा रामलाल की लुगाई सीता की बेटी का नाम क्या था, ये पूछेगा कि जीभ का काम क्या होता है। तो खुद से अपनी ब्रेन की एनालिसिस करो, सोचो क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखो लोकटक झील से ये सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज आरटीआई अधिनियम, ठीक है, 2009 सुनिश्चित करता है जन्म से 6 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा छह साल है, छह साल के लिए, 6 से 18 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा। सर आपका घर कहाँ है? मेरा घर इस धरती पे ही नहीं है, क्या करें। वेरी गुड। तो 6 से 14 वर्ष के लिए, ठीक है, मुफ्त शिक्षा होनी चाहिए और अनिवार्य होनी चाहिए, ये आपका आरटीआई 2009 बोलता है। पक्षी अकर अक्सर कर अपना सर हिलाते हैं, यह क्योंकि गर्दन में मांसपेशियों का फड़कना आम बात है, आंखें स्थिर है और हिल नहीं सकती, यह एक अनैच्छिक क्रिया है साथी को आकर्षित करने के लिए। आपने देखा होगा जो बर्ड्स बैठी रहती है फ्री में, तो ये ऐसे ऐसे करती रहती है, मतलब।
जिसमें एक क्वेश्चन ऑफलाइन में आया था कि झटके से झटके से ऐसे झटका दे दे के आगे पीछे अपनी गर्दन कौन सा पक्षी करता है, है? बताना जरा कि झटका दे दे के आगे पीछे अपनी गर्दन को कौन कर सकता है। अरविंद बता देंगे, डट जाओ। तो very good, answer to this question will be B. देखिए बहुत सारे जानवरों की, ठीक है, let us suppose मैं अभी एक बर्ड हूं, ठीक है, मैं कबूतर हूं या फिर मैं फाकता हूं, कलचड़ी हूं, हट जाओ, काले कलर का मैं कलुआ हूं, मैं काला आदमी हूं, मैं कलचड़ी हूं। तो कलचड़ी की आंखें क्या होती है, पहली चीज तो साइड में होती है, ठीक है, इस साइड में और इस साइड में, सर के अगल बगल में होती है, ठीक है। दूसरी चीज, ये अपनी पुतलियों को फिरा नहीं सकते, पुतलियां फिक्स है, इसलिए इधर का विजन लेना है तो मुझे और इधर का विजन लेना हो तो मुझे इधर देखना पड़ेगा, इसलिए ये अपना सर हिलाते रहते हैं। बट बहुत सारे जानवरों की आंखें सामने होती है, ठीक है, बहुत सारी बर्ड्स की भी आंखें सामने होती है, जैसे उल्लू की आंखें सामने होती है। दूसरी चीज, उल्लू की गर्दन रोटेटरी होती है, काफी हद तक 270 डिग्री तक घूम जाती है। कई लोग चिल्लाएंगे आपको 360 डिग्री घूमेगी, 360 नहीं घूमती, 270 घूमती है, गूगल कर लेना चाहे तो, ठीक है। और हम लोगों की क्या है, आंख, हम लोगों का तो सर भी हिल रहा है, प्लस आपकी जो आईबॉल्स है ये फिक्स नहीं है, इसलिए जब वहां से कोई भी सुंदर मैडम जा रही होती है, तुमने देखा होगा अक्सर कर बॉयजों को, जब भी कोई सुंदर मैडम जा रही होती है रास्ते में, मुंडी नहीं घूमती, बाकी सब घूम जाता है, पीछे अगर चली गई तब मुंडी घूमेगी। तो that is eyes fix है, ठीक है, इसलिए हम क्या करते रहते हैं, रोटेट करते रहते हैं। चलो, तो answer to this question will be B. साथ ही साथ कौन सा पक्षी, कौन सा पक्षी आगे पीछे करता है सर को, आगे पीछे करता है झटके से, ये क्वेश्चन पूछा गया आपका, आगे पीछे करता है झटके से, बताओ आगे पीछे करता है क्या झटके से? Very good, answer to this question will be मैना। Next thing is, सरकारी कानून की सांपों को कोई पकड़ नहीं सकता और रख नहीं सकता, किस अधिनियम के अंतर्गत आता है? देखिए आपका पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ये सारे पर्या मतलब पर्यावरण में चलने वाले कानूनों का बाप बोला जाता है, ठीक है। आज से ये क्या माई बाप है, तो इसको छाता विधान बोला जाता है, अम्ब्रेला लेजिस्लेशन बोला जाता है। जैव विविधता अधिनियम किसी भी एरिया की बायोडाइवर्सिटी, कईयों जगह लिखा रहता है ना, कृपया यहाँ फूल पत्ती मत तोड़े, कृपया यहाँ फूल पत्ती मत तोड़ें, ये अमूल्य धरोहर है, ठीक है। तो वो मस्ट भी वो कोई फूल पत्ती जो होगा, ठीक है, वो या तो एंडेंजर्ड प्लांट होगा इसलिए लिख दिया गया है, या फिर नॉर्मली प्लांट को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। बट हमारा इंसान की क्या आदत है चुल्ल करने की, खासकर की ह्यूमंस की, ठीक है। इनको जो जहां ये लिख दिया जाता है ना कि ये काम मत करे, वो तो सबसे पहले करेंगे। जैसे यहां लिखा हो यहां मत मूते, तो स्पेशली मेल्स, ठीक है, I am not talking about the females, specially males, we take it as a challenge. हमको चैलेंज कर रहा है यहाँ, अब तो यही करेंगे। तो जब ये लिखा रहता है ना कृपया यहाँ फूल पत्ती मत तोड़, अब तो तोड़ेंगे, अब तो तोड़ेंगे, कोई किसी का बाप रोक के दिखा दे, वो प्यार करती, वो प्यार नहीं करती, वो प्यार करती, वो प्यार नहीं करती, ठीक है। इसलिए ऐसे एरिया पे हम ज्यादातर क्या करते, कोई स्टोरी बना देते कि अगर वहां से कोई फूल पत्ती तोड़ता है, रात में एक आती है काला सा जो उसका पीछा सात जन्मों छोड़, ठीक है। तो दैट इज जैविक विविधता अधिनियम की फूल पत्तियां और फ्लोरा फोना को नुकसान नहीं पहुंचाए। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये केवल बोलता है कि भाई वन्य जीवों का संरक्षण करे, ये अमूल्य धरोहर है। वन संरक्षण अधिनियम ये केवल फॉरेस्ट के प्रिजर्वेशन की बात करता है। तो answer to this question will be C. एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में कितनी सूचियां रखी गई हैं जिनके तहत पौधे और पौध सॉरी जिनके तहत आपके पशुओं को रखा जाता है। तो छह अनुसूचियां रखी गई है जिसके तहत आपका क्या रखा जाता है, पशुओं को रखा जाता है, ठीक है। ये लिखा होता है, देखो गधा है, देख रहे हैं कुछ भी। चलो, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान बेसिकली 1983 की बात है, 1963 की बात है। तीन अभयारण्य हुआ करते थे, तीन सेंचुरी हुआ करती थी, ठीक है। ये तीन सेंचुरी कौन सी होती थी? एक तो थी चिल्ला, ठीक है, राजा चिल्ला रहे, ठीक है। एक थी आपकी कौन सी, दैट इज मोतीचूर, और एक थी आपकी राजा जी। तो राजा जी मोतीचूर के लड्डू खा के चिल्ला रहे, ठीक है। इन तीनों अभयारण्य को, इन सेंचुरीज को मिला के एक नेशनल पार्क बना दिया गया। उस नेशनल पार्क का नाम रख दिया गया राजा जी नेशनल पार्क। और ये आपका कहाँ पे है? वेरी गुड, उत्तराखंड में। राहुल को सर्दी है, वह अपने पसंदीदा भोजन का स्वाद नहीं चख पाता। यह है क्योंकि पेपिला संवेदनशील नहीं है। पेपिला को ही स्वाद कलिका बोलते हैं, टेस्ट बड बोलते हैं। Scientific name of taste bud is papilla. स्वाद कलिकाएं सूज गई है, जुकाम उसकी गंध की भावना को प्रभावित कर रहा है, जुकाम आपकी स्वाद कलिकाओं को सुन्न कर रहा है।
तो very good, very good, answer to this question will be C. देखिए हमारे पास टोटल चार टेस्ट होते हैं। एक है मीठा, मीठे के बाद आता है नमकीन, नमकीन कैसा मिलता है हमको मार्केट में, खट्टा, और एक सबसे पीछे होता है क्या, कड़वा, है ना। बट इन सब के अलावा हमारे पास यहाँ बीच में एक चीज और होती है जिसको हम बोलते हैं इमामी की बहन उमामी। उमामी एक जापानीज वर्ड है और इसका मतलब होता है पूर्ण स्वाद, द कंप्लीट टेस्ट, जिसको आप इंग्लिश में फ्लेवर बोलते हो। और फ्लेवर आपका खाने का तभी बनता है जब खाने के पहले काम करे आपकी नोज स्मेल और फिर काम करे आपका टेस्ट, ठीक है। पहले काम करे क्या, स्मेल, और फिर काम करे टेस्ट। इसलिए जब आप शादी वगैरह में जाते हो, जैसे ही ढक्कन खुलता है, ये तो खाऊंगा, इतनी अच्छी खुशबू को भाई साहब जी कहाँ है, मुर्ग मुसल्लम कहाँ से बना हुआ, मुर्गे से। ए भाई साहब मैं तो वेजिटेरियन हूँ, कुछ हमारे लायक ऐसा खुशबूदार बताओ। उधर जाओ कोने में दाल चुक रही शानदार घी में, वहां जाओ उधर। तो जब भी आप बीमार होते हो, जब आप बीमार होते हो या फिर आपको जब जुकाम होता है, आपको ये काम नहीं करता, स्मेल काम नहीं करती, केवल काम क्या कर रहा होता है, टेस्ट। इसलिए जब बीमार होते हो या फिर आप क्या होते हो, ठीक है, आ, आ, बीमार होते हो या जुकाम होता है, तो केवल क्या काम कर रहा होता है, टेस्ट काम कर रहा होता है। इसलिए आपको क्या नहीं आता, उमामी नहीं आता, दैट इज फ्लेवर नहीं आता चीज का। इसलिए जब आप बीमार पड़ोगे तो पूरे टाइम रोओगे, ये चाय तो मीठी मीठी लग रही है, स्वाद तो आ नहीं रहा है चाय में चाय का, ये सब्जी में नमक नमक सा लग रहा है, सब्जी का तो स्वाद ही नहीं आ रहा, मैं क्या करूं मम्मी, भूख ही नहीं लगे यार। तो the thing is you are unable to feel umami, आप लोगों को उमामी नहीं समझ में आ रहा, इसलिए आपकी इमामी खराब हो गई। क्लियर है? तो आप समझ में आया, जब बीमार पड़ते हो तो टेस्ट तो आता है चीज का, नमक आपको फील हो रहा है, मसाले नहीं फील हो रहे क्योंकि आपका उमामी खराब है। चलो, आपकी जीभ के सिर से, सिरे से लेकर सिरे तक की ओर और पीछे तक स्वाद कलिकाओं का सही क्रम, मतलब पूछ रहा है यहां से यहां स्वाद कलिकाओं का सही क्रम। तो ये क्या है, मीठा है, मीठा के साथ मेहमानों को क्या देते हैं हम, नमकीन देते हैं। नमकीन कैसा देते हैं हम, खट्टा मीठा देते हैं, ठीक है। और पीछे में आपका क्या होता है, जब मेहमान चले जाते हैं तो कड़वी कड़वी बातें करते हैं कि चार बिस्कुट ज्यादा खा गया ये, ठीक है। तो क्या होगा, मीठा खट्टा ना, मीठा नमकीन खट्टा कड़वा, B will be the right answer. Clear है? B will be the right answer. A नहीं बेटा, मीठे के साथ क्या आता है? नमकीन आता है, खट्टा नहीं आता। तो ऐसे याद कर लो, मेहमान आते तो मिठाई रखते हैं, मिठाई के साथ क्या धरते? नमकीन धरते। नमकीन कैसा धरते? खट्टा मीठा धर देते। और मेहमान का जल्दी जल्दी में चार बिस्किट ज्यादा खा लेते, जब चले जाते तो बच्चे कह रहे होते हमारे लिए कछु नहीं छोड़ा, हमने तो मम्मी ने तो बोला था बचेगा तब तुम खा लेना, ये तो कछु छोड़ के ही नहीं गए, सब चपाट कर गए। चलो, पौधे या जानवर की वह प्रजाति जो गंभीर रूप से विलुप्त होने के खतरे में है, ऐसी प्रजातियों की देखरेख करती है आपकी आईयूसीएन रेड लिस्ट, और ये इसको रखती है लाल सूची में। आईयूसीएन रेड लिस्ट का हेडक्वार्टर कनाडा में है और इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। अब तुम में से बहुत सारे ज्ञानी लोग आएंगे, इस पे कमेंट करेंगे, ए जे मास्टर को कुछ नहीं आता, आईयूसीएन का हेडक्वार्टर ग्लैंड में है और आईयूसीएन 1948 में बना था। तो बेटा वो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसके तहत में काम करती है एक छोटी ऑर्गेनाइजेशन जिसको आईयूसीएन रेड लिस्ट बोलते हैं, जो लाल किताब पब्लिश करती है। इसलिए पहली लाल किताब भी 1964 में पब्लिश हुई थी। तो पूरा ज्ञान लेके आया करो तब बहस किया करो। चलो तो वेरी गुड। कौन सी स्पीशीज रखेंगे ज्यादा देखी जाती है? एंडेंजर्ड स्पीशीज। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि आईयूसीएन रेड लिस्ट में, आईयूसीएन रेड लिस्ट में टोटल कितनी प्रजातियां होती है? मतलब जो आप पढ़ रहे हो लुप्त प्रजातियां, वो टोटल कितनी होती है? आईयूसीएन रेड लिस्ट में टोटल कितनी प्रजातियां होती है? चार होती है, पांच होती है, छह होती है, सत्ताईस होती है, कितनी होती है? जल्दी बताओ, तब तक मैं आगे क्वेश्चन पे बढ़ रहा हूं। चलो, which of the following food chain correctly describe the flow of energy in ecosystem? निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य श्रृंखला एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह को दर्शाती है? वेरी गुड, वेरी गुड। कितनी टोटल प्रजातियां होती है? नौ प्रजातियां होती है, नौ लिस्ट होती है, नौ सूचियां होती है जिनके तहत अलग अलग स्पीशीज को रखा जाता है। क्लियर है? सत्ताईस नहीं, नौ, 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 नौ प्रजातियां होती है। Endangered species, critically endangered, threatened, vulnerable, extinct in the wild, extinct species, not evaluated, then आपका डाटा डेफिसिट स्पीशीज, और एक और रहती है दैट इज कौन सी थी, एंडेमिक स्पीशीज, ठीक है, तो ये सारी प्रजातियां रहती हैं। Very good, answer to this question will be C, घास को बकरी खाएगी, बकरी को इंसान खाएँगे। चलिए न्यू थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, if a grasshopper is eaten by a frog, ठीक है, अगर ग्रास हॉपर को, टिड्डे को कौन खा ले, मेंढक खा ले, तो जो ऊर्जा का संवहन हुआ है प्रोड्यूसर से डिकम्पोजर, निर्माता से डिकम्पोजर अपघटकों में हुआ है, प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर, प्राथमिक उपभोक्ता से उत्पादक में हुआ है, ठीक है, ओ सॉरी, प्राथमिक उपभोक्ता को उत्पादक द्वारा दिया गया है, ऐसे लिख लो वरना ये स्टेटमेंट गलत हो। Primary consumer to secondary consumer, प्राथमिक उपभोक्ता से लेकर माध्यमिक उपभोक्ता में गया है, secondary consumer to primary consumer, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता ने दिया है। बताइए ऊर्जा का संवहन कैसे हुआ है, ठीक है, तो देखो टिड्डे ने क्या खाई होगी, घास, ठीक है, इस मेंढक को खा गया होगा क्या सांप, सांप को खा गए होंगे कौन, मोर, सपोज करो, ठीक है, घास क्या है, प्राथमिक, ठीक है, उत्पादक या फिर उत्पादक, तो ये आपका प्रथम पोषी स्तर है, ठीक है, इसको हम वन डिग्री दे देते हैं। टिड्डा क्या है, चूंकि ये शाकाहारी जानवर है, ठीक है, तो शाकाहारी जानवर आपके द्वितीय पोषी स्तर पर रखे जाते हैं, सेकंड डिग्री। मेंढक सांप ये दोनों ही मांसाहारी जानवर है, ठीक है, और मांसाहारी जानवर आपके थर्ड डिग्री में तृतीय पोषी स्तर पर रखे जाते हैं। मोर का शिकार, ठीक है, ग्रासलैंड इकोसिस्टम में कोई नहीं करेगा क्योंकि मोर सबसे बड़ा हो जाएगा, मोर और बाज, ठीक है, तो ये आपके चतुर्थ पोषी स्तर हो जाएँगे, फोर डिग्री हो जाएँगे। तो ऊर्जा का संवहन चल रहा है किससे, टिड्डे से मेंढक में, तो सेकेंडरी से किसमें जा रहा है, टर्शरी में जा रहा है, ठीक है, बट टिड्डा आपका प्राथमिक कंज्यूमर, प्राथमिक उपभोक्ता बोला जाता है, ठीक है, और मेंढक और सांप आपके द्वितीय उपभोक्ता बोले जाते हैं, तो प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीय उपभोक्ता में जा रही है। C will be the right answer. Where do the children use to use trolley to reach the school, ठीक है, ट्रॉली का इस्तेमाल करके स्कूल जाते हैं, कहां पे ट्रॉली का इस्तेमाल करके स्कूल जाते हैं, कहां पे? मेरा क्वेश्चन नहीं है बताते आप, क्वेश्चन बताने के लिए नीचे कमेंट देखना पड़ता है, सामने कमेंट नहीं है ना, जहां जहां लगी है स्क्रीन ऐसे देखना पड़ता है। तो ट्रॉली का उपयोग करके स्कूल जाते हैं कहां पे, दैट इज लद्दाख में। C will be the right answer, ठीक है। Dash is an animal with ear on top of its head, dog, cat, elephant, rabbit, ठीक है, कुत्ता, बिल्ली, हाथी, खरगोश।
कुत्ता, बिल्ली, हाथी, खरगोश, जल्दी बता। तो वेरी गुड। तो आपने देखा होगा जो खरगोश होते हैं इनके जो कान होते हैं वो पत्ती जैसे होते, लीफ लाइक होते हैं ऐसे, ठीक है, और ये ऐसे सर पे रहते हैं, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा आजकल इंस्टाग्राम पे बहुत सारी लड़की ऐसे वाला वो लगा लेती हैं, अब बैठे बैठे ही ही ही, अल्लाह शर्मा गई मैं, ठीक है। तो ऐसा वाला फिल्टर भी आ गया आजकल तुम्हारे स्नैपचैट पे, वही लगा के ऐसे ऐसे करते करते फोटो खिंचवाती रहती है, ठीक है। तो answer to this question will be D. Which is the fifty fourth tiger reserve? आपके भारत में टोटल कितने टाइगर रिजर्व है? चौवन हो गए, पहले कितने थे? तिरपन में थे, 2022 में दो बढ़ा दिए गए, ठीक है। तो कामलांग अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल सहीसलम आंध्र प्रदेश का, रानीपुर उत्तर प्रदेश का, गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ का। सेवनटीन्थ फिर से बताओ आप, ठीक है। सेवनटीन्थ में देखो बेटा, ये प्राइमरी पोषी स्तर है, सेकेंडरी पोषी स्तर है, टर्शरी पोषी स्तर है, चतुर्थ प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। बट एक चीज और होती है, एक होता है प्राथमिक उपभोक्ता, ये सारे के सारे क्या है? उपभोक्ता है, जितने भी जानवर होते हैं सबको उपभोक्ता बोलते हैं। एक होते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी जीव होगा। फिर होता है द्वितीयक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता हमेशा मांसाहारी जीव होगा। फिर होगा तृतीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता हमेशा वो जीव होगा जिसका शिकार नहीं किया जा सके, इनको शीर्ष उपभोक्ता भी बोलते हैं। तो प्राथमिक उपभोक्ता हो गया टिड्डा, द्वितीयक उपभोक्ता हो गया मेंढक और सांप, तृतीयक उपभोक्ता हो गए बाज और मोर, ठीक है। तो ऊर्जा कहां से कहां जा रही है? अगर ग्रास हॉपर को फ्रॉग खा रहा है तो प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी कंज्यूमर में, प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीयक उपभोक्ता या माध्यमिक उपभोक्ता में। चलो बताओ कौन सा है? चलो very good, answer to this question will be Ranipur Uttar Pradesh, Chitrakoot में ये आपका चौवनवा टाइगर रिजर्व बना है और तिरपनवा आपका है कौन सा? गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो आपके भारत में टोटल आपके चौवन टाइगर रिजर्व हो गए 2022 तक, ठीक है। अभी एक और प्रपोज हो गया, अगले साल तक 2055 हो जाएंगे, ठीक है। Rearing of honey bee is called sericulture, pisciculture, silviculture, apiculture, ठीक है। तो जब आपके आसपास में मधुमक्खी आती है, आप लोग भी ऐसे ही डांस कर रहे हो तो ठीक है, पहली चीज मधुमक्खी आपके पास आती नहीं है, ठीक है, मधुमक्खियों का आपसे बिल्कुल लगाव नहीं है। ये जो आती है आपके पास ये होती है वेस्प, ततैया, बर्र जिन्हें बोलते हैं, ठीक है। मधुमक्खी ज्यादा कभी काटने में विश्वास नहीं रखती, एग्रेसिव नेचर की नहीं होती जब तक ना छेड़ा जाए। वेस्प कभी भी पप्पी दे के भाग सकती है, इनसे दूर रहना।
चलिए वेरी गुड, क्या बोला जाता है? एपीकल्चर बोला जाता है। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, how mosquito find humans in the dark. ये इंसान देख सकते हो, उनके शरीर से बदबू आती है। मनुष्यों को अंधेरे में देखना आसान है या फिर प्रकाश के कारण। तो आपने देखा होगा कईयों बार रात में जब आप सो रहे होते हो और चदरा ओढ़ के व्हाट्सएप पे मंदिर पे देवी देवता खुश कर रहे होते हो, तो कान के बगल से एक आती, किससे बात कर रहे हो, रात में सो नहीं पा रहे तुम, और पप्पी देके चली जाती। तो वेरी गुड। तो दे स्मेल देयर बॉडी, यह इनकी टांगों की गंध को सूंघ सकते हैं और शरीर की गर्मी को फील कर सकते हैं, ऐसा एनसीईआरटी बताती है। रियलिटी में ये रीजन नहीं होता, बट हम वही मानेंगे जो एनसीईआरटी बता रही है, क्योंकि आपका एग्जाम एनसीईआरटी बना रही है, रिसर्चेस नहीं बना रहे। Which brain is associated with critical thinking, महत्वपूर्ण सोच का संबंध किस मस्तिष्क से है? सेरेब्रम से। अब ये भी क्वेश्चन आया, ठीक है, ये आपका 2013 का क्वेश्चन है, ठीक है, ऑफलाइन का। अब ये वाला भी क्वेश्चन आया, अब ये तो साइंस है, एंटायरली साइंस है, ठीक है, फिर कैसे ईवीएस में पूछ दिया, ठीक है। तो सेरेब्रम से, सेरेबलम से, हाइपोथैलेमस से या मेडुला से? Very good very good very good. हाँ, ट्रिप्टोफैन, टायरोसिन, फिनाइलएलानिन, समझ गए हम कि तुमको पता है रीजन। चलो, तो which brain is associated with critical thinking. देखिए सिंपल सी बात बता रहा हूं, क्रिटिकल थिंकिंग, थिंकिंग मतलब सोचना। याद करो जब तुम एग्जाम में बैठे रहते हो और जब तुम्हें कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा होता, तुम सबने किया होगा, जब एग्जाम में बैठे रहते हो और क्वेश्चन नहीं आ रहा होता, बगल से एग्जामिनर आके तुम्हारी कॉपी ऐसे देखने लगे, तो हम सबका एक रिएक्शन होता था क्या, एक तो क्या मिर्ची सी लग जाती थी जाने क्यों, ठीक है। इवन प्रैक्टिकल और वाइवा जब तुमने दिया होगा, ठीक है, अपने टाइम पे, और कोई क्वेश्चन पूछ लिया, भले ही उसका आंसर नहीं आता था हमें, बट तो जो तुम सुरसुराहट करके ऐसे हाथ रख रहे हो, ये जब सोचते हो तो यहां जोर पड़ता है, ठीक है। और ये कौन सा पार्ट है तुम्हारा? सेरेब्रम, ठीक है, प्रमस्तिष्क बोलते। चलो next thing is which one of them is non poisonous snake. इनमें से कौन सा जहरीला सांप नहीं है? इनमें से कौन सा जहरीला सांप नहीं है?
सर आप स्लॉथ जैसे दिखते हो, थोड़े दिन बाद डट जा भाई, स्लॉथ क्या डायनासोर भी दिखूंगा, किसी दिन तुम्हें अजगर भी दिखूंगा, किसी दिन तुम्हें राक्षस भी दिखूंगा, टेंशन नहीं, पढ़ाई करो। अब लोग लड़ने मत लग जाना उससे कि टीचर की इज्जत करो, उसको दिख रहा है भाई, उसका नजरिया है, तुमको क्या दिक्कत है? आई लड़ने लग जाते तुरंत, ए सर के ऐसे मत बोल, तुमको क्या दिक्कत, उसको दिख रहा है दिखने दो, ठीक है, वेरी गुड। तो कोई सा भी पाइथन हो, कोई सा भी अजगर हो, जहरीला नहीं होता, ठीक है। Which one of them is a xerophytic plant, ठीक है, मरुस्थल में मिलने वाला, बम्बू बांस नहीं होता, यूकलिप्टस नहीं होता, नीम नहीं होता, प्रोसोपिस, इसी को आप क्या अपनी देसी भाषा में खेजड़ी का पेड़ बोलते हो, ठीक है, तो इसी को हम अपनी देसी भाषा में क्या बोलते हैं, खेजड़ी का पेड़ बोलते हैं, ठीक है, तो खेजड़ी का पेड़ बोलते हैं। जल्दी से आ जाओ पेडागोजी पे। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा एनसीएफ निम्नलिखित में से कौन सा ईवीएस सेक्शन के संदर्भ में प्रस्तावित नहीं करता? बच्चों के अनुभव और संदर्भ के जुड़ाव भैया करता है, व्यावहारिक गतिविधि हैंड्स ऑन एक्टिविटीज पे भी फोकस करता है, तकनीकी शब्दों से परिचित होना ये नहीं करना, ठीक है। C will be the right answer. आपको उसे टेक्निकल टर्म डेफिनेशन ये सारी चीज नहीं बतानी, भले ही आपको नॉलेज हो, ठीक है, बट ये नहीं कि छोटे बच्चे से जाके बोल रहे थे छोटू इधर आ, तेरे को पता है, तेरे को पता है मच्छर क्यों काट रहे, वो हमारी बॉडी में क्या तीन अमीनो एसिड होते हैं, फिनाइल एलेनिन, टायरोसिन, ट्रिप्टोफैन। वो क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं दिन भर की लाइट और रात में फोस्फोरिसेंस की प्रॉपर्टी शो करते हैं। फोस्फोरी समझ रहा है फोस्फोरिसेंस क्या होता है, रात में सुबह लाइट एब्जॉर्ब करना, रात में ग्लो करना। अब ये क्या उनकी आंखें होती है कंपाउंड आइज, तो वो उस वेवलेंथ को कैप्चर करती है। बच्चे तुम्हें ऐसे देख रहा होगा, वो को छोड़ दे, माफी दे दे, ठीक है, तो ये सब चीज नहीं करना। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य प्राथमिक कक्षाओं में ईवीएस शिक्षण से संबंधित नहीं है? बुनियादी वैज्ञानिक अवधारणा और सिद्धांतों को याद करना, यही नहीं है। पर्यावरण का पता लगाने के लिए अवसर प्रदान करना, भाई उनको एक्सप्लोर करने देना है, सीधी सी बात है, ठीक है। To develop skill like observation, measurement, prediction and classification, भाई आपकी एनसीईआरटी डिजाइन ही ऐसी है कि आप उसको कईयों चैप्टर में इनमें से कौन सा फूड प्लांट से आता है, कौन सा एनिमल से आता है, ठीक है, कौन सी वस्तु हमें कहाँ से प्राप्त होती है, तो क्लासिफिकेशन, ऑब्जर्वेशन स्किल ये सब सिखा ही रहे हो। To develop sensitivity toward physical and social environment, ये भी करवा रहे हो, ए नहीं करवा रहे। नेक्स्ट थिंग इज, ईवीएस शिक्षा शास्त्र के संबंध में सिवाय इसके निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास है, ठीक है। In the context of EVS pedagogy all of the following are desirable practice except building capacity of critical thinking and problem solving, Nurturing the identity of child, acknowledge the superiority of text book knowledge over actual observation, promoting plurality of text and context, ठीक है, आलोचनात्मक सोच और समस्या समाधान का क्षमता निर्माण, बच्चे की पहचान का पोषण करना, ठीक है, वास्तविक, ये घुन्नो घुन्नो क्या कर रहा है, अवलोकन पर पाठ्य पुस्तक ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करना, पाठ और संदर्भों की बहुलता को बढ़ावा देना। बताए, वेरी गुड, ठीक है, आप लोग, ठीक है, उसकी ऑब्जर्वेशंस को, ठीक है, अपनी बुक के ज्ञान के ऊपर नहीं देख सकते, ठीक है, तो बुक का ज्ञान ही सब कुछ नहीं होता, ऑब्जर्वेशन नाम की भी चीज होती है। जैसे कि आप बोलोगे कि भाई खाना यही होता है, ठीक है, but India is a diverse country, हर जगह खाना अलग अलग होता है। आप बोलोगे हमारे यहाँ दाल को यही बोलते हैं, but India is a diverse country, हर जगह दालों के अलग अलग नाम भी है, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशंस को आपको टेक्स्ट बुक नॉलेज के साथ, ठीक है, सुपीरियरिटी पे नहीं रखना है। एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा ईवीएस का थीम नहीं है? ठीक है, भोजन, सौरमंडल, मौसम, ऊर्जा, कौन सा थीम नहीं है? ठीक है, तो वेरी गुड, सौरमंडल आपकी कोई थीम नहीं है, B will be the right answer. Solar system is not the theme of EVS, ठीक है। और आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन जो कि आपका होमवर्क है, ईवीएस में विषय आधारित दृष्टिकोण अपनाने के पक्ष में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे मजबूत तर्क है? Structure to lesson plan and makes teaching more effective, making teaching more interesting and activity based, covering a wide range of concept, issue and skills, softening uh, subject boundaries and assessing knowledge holistically. ठीक है, तो ये आपकी क्लास का आज का होमवर्क है। कल हम फिर से मिलेंगे 11 बजे। सॉरी आज थोड़ा सा इंटरनेट इशू की वजह से क्लास लेट चालू हुई, ठीक है। बाकी शाम को आपका हम नए टाइप के क्वेश्चन कर रहे हैं जो कि आने की प्रोबेबिलिटी है, तो अगर आप शाम को भी जुड़ना चाहते हो तो 7 बजे आप जुड़ सकते हैं। क्लियर है? नॉट नहीं पूछा है सर, किसका पूछ रही हो, कौन से का पूछ रहे हो, कौन सा पूछ रहे हो, किस वाले का बोल रहे हो? नॉट नहीं पूछा है, काय में पूछ रहे हो, जल्दी से बताओ। 29 देखो फिर से। अच्छा नॉट नहीं पूछा है, okay okay, sorry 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 sorry, हाँ सही बात है, नॉट नहीं पूछा है, वेदर भी नहीं है, एनर्जी भी नहीं है, ये तीनों ही थीम नहीं है। There are total 6 themes and 4 sub theme, ठीक है। फैमिली एंड फ्रेंड, ठीक है, फूड, शेल्टर, वाटर, ठीक है, travel, things we make and do, ठीक है। और ये फैमिली एंड फ्रेंड चार सब थीमों में डिवाइडेड है, दैट इज आपका रिलेशनशिप, ठीक है, फिर दूसरा है आपका वर्क एंड प्ले, तीसरा है आपका एनिमल, चौथा है आपका प्लांट। 23 का फिर से बताएं, 23 कौन सा पार्ट क्रिटिकल थिंकिंग के लिए? सेरेब्रम, प्रमस्तिष्क। सेरिबुलम तो हमारी बॉडी का बैलेंस बनाने के लिए होता है। हाइपोथैलेमस ये आपका हंगर, थर्स्ट, प्यास, भूख, ठीक है, इमोशन, भाव के लिए रहता है। मेडुला आपका अनैच्छिक क्रिया है, जितने भी हार्ट बीट चल रही है, सांस ले पा रहे हो, डाइजेशन हो रहा है, अगर है मूत्र है, ठीक है, आंखें बंद हो रही है, आंखें छपक रही है, ये सब दूल्हा कंट्रोल करना है। शादी में सबसे इंपॉर्टेंट होता है दूल्हा, ब्रेन में सबसे इंपॉर्टेंट होता है दूल्हा, ये वाइटल सेंटर है, जीवन का केंद्र है। ये चटक गया तो तुम चटक जाओगे। लिंक दे दीजिए डिस्क्रिप्शन में। अरे अरविंद दुबे, मैं अपना पर्सनल टेलीग्राम चैनल पे नहीं लगा सकता, फिर नाम से सर्च कर लो, मिल जाएगा।